Welcome दोस्तों, मैं Tousif Tagale एक बार फिर से आपका इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में स्वागत करता हूं। पिछले lecture में हम लोगों ने Fluid Mechanics subject का मतलब क्या होता है ये हमने काफी अच्छे से देखा था। उम्मीद करता हूं कि जैसे मैंने आपको पिछले video में कहा था कि आप हर एक डेफिनेशन को अप्लाई करके देखिए, तब आप फ्लूइड को फील करोगे। डेफिनेटली आपने मेरी बात मानी होगी बेटा। उसी तरीके से आज हम हमारे इस इंपॉर्टेंट lecture के ऊपर आगे बढ़ते हैं। अब मैंने जब ये वर्ड यूज किया है इंपॉर्टेंट, अब बेटा मैंने ये वर्ड इंपॉर्टेंट क्यों यूज किया है? तो बेटा वो इसीलिए कि पिछले lecture में जब हमने दो जो डेफिनेशन देखी थी, पहला देखा था हमने फ्लूइड, इतना तो अब आप समझ गए होंगे कि फ्लूइड का मतलब सिर्फ जो बहता है वो पानी नहीं है, लिक्विड भी उसके अंदर आते हैं या फिर गैसेस भी उसके अंदर आते हैं, ओके। और दूसरा हमने सब्जेक्ट का मतलब पढ़ा था जिसका नाम था Fluid Mechanics. इतना तो अब आप कह सकते हो कि सर कुछ नहीं, फोर्सेस दिखाने हैं, बस किसके ऊपर दिखाने हैं, फ्लूइड के ऊपर, तो वो मेरा सब्जेक्ट क्या बन जाएगा, Fluid Mechanics. तो बेटा Fluid Mechanics के हमने दो पार्ट देखे थे, एक देखा था हमने फ्लूइड स्टैटिक्स जिसका मतलब होता है रेस्ट, और एक था फ्लूइड डायनामिक्स जिसका मतलब होता है मोशन। बेटा जो ये जो हमने पिछले video में ये जो दो डेफिनेशन देखी थी बेटा, ये जो डेफिनेशन है ये एग्जाम में नहीं पूछी जाती, बुरा मत मानिए, पर याद रखिए अगर जब आप वो डेफिनेशन याद रखोगे तभी आपको एक बेसिक आइडिया होगा कि सब्जेक्ट का मतलब क्या है। क्योंकि याद रखिए जब भी आप कोई भी चीज करते हो तो आपको बेसिक आइडिया पहले होनी चाहिए कि आप कर क्या रहे हो। इसीलिए Fluid Mechanics और फ्लूइड का मतलब क्या होता है ये आपको समझना बहुत जरूरी था, ठीक है। पर बेटा वो जो डेफिनेशंस है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, वो एग्जाम में नहीं आता है, वो सिर्फ नॉलेज के लिए आपको पता होनी चाहिए। पर बेटा ये जो video है, ये video जिसमें हम देखने वाले हैं Fluid Properties, ट्रस्ट मी, आप अगर आपके MSBTE के प्रीवियस Fluid Mechanics के पेपर अगर देखते हो तो मैं आपको डायरेक्ट वादे और चैलेंज के साथ ये बात कह सकता हूं, हर पेपर में ये क्वेश्चन है, हर पेपर में। अगर मैं यहां पे एक्चुअली सोच रहा था कि मैं यहां पे लिखूं कि ये कौन से कौन से पेपर में आया है, पर बेटा लिस्ट इतनी बड़ी हो रही थी कि ये पूरा भर जा रहा था। तो ये अगर आप पेपर देखो, समर तीस, विंटर, उसके बाद, अ, नाइनटीन, ट्वेंटी, एटीन, हर पेपर में बेटा ये डेफिनेशन है। आप कोई भी एट रैंडम Fluid Mechanics का पेपर उठाइए, आपको ये डेफिनेशन होगा ही होगा कि फ्लूइड के प्रॉपर्टीज क्या होता है।
अब बेटा ये तो हो गया, इसीलिए मैंने ये वर्ड यूज किया था, ये lecture is very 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 important. ये बेटा डेफिनेटली एग्जाम में आने ही वाले हैं और ये वीडियो एग्जाम में आने वाला है, इसलिए मत करिए बेटा, क्योंकि बेटा कंटिन्यूअसली ये जो टॉपिक्स है जो हम आज Fluid Properties पढ़ेंगे वो बेटा पूरे सिलेबस में चलते रहनी है। यानी आगे के चैप्टर में आपको आएगा density, तो आपको पता होना चाहिए density क्या है। और मेरा वादा याद रखिए, मैं आज आपको प्रॉपर्टीज भी ऐसे बताऊंगा बेटा कि आपको फील होगा कि ये प्रॉपर्टीज क्या होती है करके। इसलिए इस वीडियो को काफी कंसंट्रेशन से और एंड तक ठीक से देखिए, तो आपको ये Fluid Properties बहुत अच्छे से समझ में आनी चाहिए। बढ़ते हैं अब हमारे Fluid Properties के ऊपर। तो ये जो मैंने यहाँ पे लिखा है बेटा क्वेश्चन मार्क करके, ये समर 2023 में आपको एक क्वेश्चन पूछा गया था। मैंने एज इट इज ये क्वेश्चन यहाँ पे टाइप कर दिया है कि आपको आइडिया होना चाहिए कि क्वेश्चन किस टाइप के आता है। तो आपको एक क्वेश्चन पूछा गया था कि फ्लूइड में कौन से कौन से प्रॉपर्टीज होता है। तो अब बेटा सबसे पहले तो मैं आपको बेसिकली ये बताना चाहूंगा, वैसे आप काफी सब्जेक्ट में पढ़ते हो ये प्रॉपर्टीज, अमका प्रॉपर्टीज, ढमका प्रॉपर्टीज, पर बेटा आपको समझ में आना चाहिए प्रॉपर्टीज का मतलब क्या होता है ना, बेसिक आइडिया होना चाहिए प्रॉपर्टीज मंजे क्या होते हैं। तो बेटा आप मुझे एक बात बताइए, अभी आप हो, आपके फैमिली मेंबर्स हैं, आपके दोस्त हैं, आप क्या सब एक जैसे दिखते हो क्या? नहीं, आप एक जैसे नहीं दिखते हो। आप सभी की एक खासियत है। क्या खासियत है? किसी की हाइट छोटी होती है, किसी की हाइट बड़ी होती है, कोई मोटा होता है, कोई पतला होता है, कोई गोरा होता है, आप काला होता है। आप उसको कैसे डिफाइन करते हो? अरे वो आप कहते नहीं हो क्या यार तू उसको पहचानता क्या, वो लंबा सा, उसके बाल लंबे लंबे। हाँ, तो ये जो आप कह रहे हो वो लंबा सा, उसके बाद, तो ये आप उसकी क्या डिफाइन कर रहे हो? उसकी कंडीशन डिफाइन कर रहे हो। किससे डिफाइन कर रहे हो? उसके हाइट से डिफाइन कर रहे हो, उसके वेट से डिफाइन कर रहे हो, जिससे समझ में आ रहा है कि वो बंदा कौन है। उसी तरीके से बेटा प्रॉपर्टीज का मतलब वही होता है, वो जो आप कहते हो इसकी ये हाइट है, उसकी ये वो वेट है, यानी उससे उसकी पहचान हो सकती है। क्या हो सकती है? पहचान। तो उसको हम कहते हैं प्रॉपर्टीज। तो प्रॉपर्टीज का बेसिक मतलब ये होता है प्रैक्टिकली कि आप उसकी पहचान कर पाओ। यानी प्रॉपर्टीज का मतलब ये होता है कोई भी चीज जिससे आप उसको कैरेक्टराइज कर सको, आप उसकी पहचान कर पाओ, उसको आप कहते हो प्रॉपर्टीज। तो अब देखिए Fluid Properties का मतलब क्या होता है। मैं चाहे तो आपको एक प्रैक्टिकली बता के देखता हूं। आप एक काम करिए, आप आपके दो हाथ सामने रखिए, एक में आप पानी लीजिए और आप एक काम करिए दूसरे हाथ में ग्रीस ले लीजिए या फिर हनी ले लीजिए, शहद आप ले लीजिए और इधर आप पानी ले लीजिए। आपको समझ में आ जाएगा Fluid Properties का बेसिक मतलब क्या है। क्योंकि देखिए जब आप पानी लोगे तो आपके पाम में नहीं रहेगा, आपके हथेली पे वो नहीं रुकेगा, वो सटक जाएगा, निकल जाएगा। पर अगर आप शहद लेते हो वो गाढ़ा होता है, है ना, वो गाढ़ा होता है, स्लोली फ्लो होता है, ये फास्ट फ्लो होता है। तो ये स्लो फास्ट निकल जा रहा है, ये गाढ़ा होता है, ये उसकी क्या देख रहा है, ये उसकी पहचान दे रहा है। तो इसको हम कहते हैं Fluid Properties.
समझ में आ गया बेटा? तो चलिए देखते हैं फ्लूइड के ऐसे कौन से कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। जैसे आप दोस्तों में कहते हो हाइट वेट, वैसे फ्लूइड की पहचान कैसे होती है? तो फ्लूइड की पहचान होती है बेटा पांच से छह प्रॉपर्टीज से। जैसे कि जो पहला प्रॉपर्टी होता है फ्लूइड में और सबसे इंपॉर्टेंट, एक्चुअली मैं ये वर्ड तो बोलना ही नहीं चाहिए, सारे प्रॉपर्टीज इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा कि आपको कभी भूलना ही नहीं है पूरे सिलेबस में। जब भी मैं पढ़ाऊंगा हम सबसे पहले Fluid Properties पढ़ लेंगे, ये आपको पूरे सिलेबस में आनी चाहिए Fluid Properties कौन सी कौन सी होती है। तो, तो देखते हैं सबसे पहले Fluid Properties कौन सी होती है। ये होती है सबसे पहली फ्लूइड प्रॉपर्टी जिसका नाम होता है density. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। Density का नोटेशन, फॉर्मूला, डेफिनेशन ये हम वन बाय वन पढ़ेंगे। अभी सिर्फ ये क्वेश्चन दो मार्क के लिए पूछा गया था, तो आपको पेपर में सिर्फ ये प्रॉपर्टीज लिस्ट करनी है। आपको हेडिंग लिखनी है प्रॉपर्टीज ऑफ द फ्लूइड और कौन सी कौन सी प्रॉपर्टी है, इनका सिर्फ आपको लिस्ट लिखना है। तो पहली प्रॉपर्टी होती है बेटा density. और अगर आप स्मार्ट हो, अगर आप आउट ऑफ लेने जा रहे हो, जो कि मैं उम्मीद करता हूं वीडियो देखने वाले हर स्टूडेंट ने करनी चाहिए, तो बेटा आप प्रॉपर्टीज का नाम लिखते वक्त उसके सामने उसका डेफिनेशन, डेफिनेशन तो नहीं पर उसका फॉर्मूला डेफिनेटली लिख के आइए। अगर आप सिर्फ नाम लिखते हो तो आपको मार्क्स मिलेंगे डेफिनेटली, पर अगर आप फॉर्मूला उसके साथ लिखते हो तो बेटा आप एग्जामिनर पे अपनी एक इंप्रेशन प्रोड्यूस कर देते हो, छाप छोड़ देते हो। ठीक है, तो आप अभी तो नहीं, जब हम पढ़ेंगे डिटेल में तब जब आप यहां लिखोगे तो इसमें आप फॉर्मूले भी उसके सामने लिख दीजिए। तो पहली फ्लूइड प्रॉपर्टी होती है density, दूसरी फ्लूइड प्रॉपर्टी होती है वेट density. अभी सिर्फ हम नाम देख लेते हैं, आपको ऐसे नाम देख के थोड़ा सा ऐसा अजीब लगेगा, सर ये क्या है। डोंट वरी बेटा, जब हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको काफी अच्छे से समझ में आ जाएगा। तीसरी प्रॉपर्टी होती है स्पेसिफिक वॉल्यूम। चौथी प्रॉपर्टी होती है स्पेसिफिक ग्रेविटी। डोंट वरी बेटा, इनके लेंथ देख के आप सोचिए मत कि इतने ज्यादा है, जब आप प्रैक्टिकली अप्लाई करोगे आपको कुछ भी नहीं लगेंगे। पांचवी प्रॉपर्टी होती है viscosity. वो अभी थोड़ी देर पहले मैं जो आपको एग्जांपल बता रहा था ना बेटा, वो हनी रखा है, पानी रखा है, पानी फ्लो हो जाएगा, शहद उतने जल्दी जल्दी फ्लो नहीं होगा, तो वो जो प्रॉपर्टी है ना वो viscosity होती है। देखेंगे हम जब हम पढ़ेंगे इसको डिटेल में। Viscosity के बाद अगला डेफिनेशन होता है surface tension. उसके बाद आता है कैपिलैरिटी, उसके बाद आता है कॉम्प्रेसिबिलिटी, और लास्ट डेफिनेशन है वेपर प्रेशर। तो अगर आपको पेपर में इस साल वही क्वेश्चन रिपीट होता है कि लिस्ट द डिफरेंट प्रॉपर्टीज, तो आपको ये नौ प्रॉपर्टीज के सिर्फ नाम लिखने हैं बेटा, आपको दो मार्क मिल जाएंगे। पर आप अगर इंप्रेशन छोड़ना चाहते हो तो जब हम अभी यही सारे नौ डेफिनेशन हम वन बाय वन पढ़ेंगे तो हमारा ये जो फर्स्ट चैप्टर है ये कंप्लीट हो जाएगा। आइडिया आ गया बेटा, इस चैप्टर में आपको क्या करना है, बस ये नौ डेफिनेशन रटने आपको, आप आसानी से चार मार्क ले लोगे बेटा, चार नहीं आठ भी ले सकते हो अगर आप ये सारे डेफिनेशन अगर पढ़ लो, क्योंकि आठ मार्क के लिए तो पक्का पक्का पेपर में आपको ये नौ डेफिनेशन आएंगे। तो आप ये डेफिनेशन काफी अच्छे से समझिए। अब हम वन बाय वन पढ़ेंगे। बस एक रिक्वेस्ट है कि जब आप ये डेफिनेशन पेपर में लिखो तो इसके सामने इसका फॉर्मूला लिख दीजिए, ठीक है बेटा। आगे बढ़ते हैं।
नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले एक छोटी सी अनाउंसमेंट आप लोगों के लिए मैं करना चाहता हूं। माय डियर फ्रेंड्स, हमारा एक ऐप है जिसका नाम है Vivekanand Engineering Academy. इस ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जरूर मिल जाएगा, या फिर इस ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। दोस्तों, इस ऐप के अंदर ये जो सब्जेक्ट है ना, इसके कंप्लीट वीडियोस आपको मिल जाएंगे। साथ-साथ और भी सब्जेक्ट्स इस ऐप के ऊपर अवेलेबल हैं जिनके डेमो लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं दोस्तों। तो एक बार आप लोग ऐप जरूर डाउनलोड करिए और डेमो लेक्चर्स जरूर देखिए आप लोग दोस्तों। और अगर आप लोगों को हमारा पस-, पढ़ाना पसंद आ रहा है ना, तभी आप उस कोर्स को परचेस कर सकते हैं। और साथ-साथ दोस्तों, अभी फिलहाल सभी कोर्सेज के ऊपर टिल थर्टी फर्स्ट जुलाई तक ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट चल रहा है। तो एक बार जरूर आप लोग हमारा ऐप डाउनलोड करिए। ओके, चलिए अब इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं।
ओके, तो चलिए हम बढ़ते हैं हमारे पहली प्रॉपर्टी की ओर, जिसका नाम है density. ट्रस्ट मी बेटा, density मैं आपको ऐसा बताऊंगा कि आप लाइफ में कभी density भूलोगे ही नहीं। मेरे साथ एक बड़े किस्से हुए थे density को लेके, आप मैं किस्सा शेयर करूंगा, आपको density कभी लाइफ में आप भूलोगे नहीं। तो देखिए, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि density का बेसिक मैथमेटिकल फॉर्मूला डेफिनेशन क्या है, फिर हम प्रैक्टिकली बात करते हैं। तो बेटा density जो होता है उसका सबसे पहले एक नोटेशन होता है, है ना। जैसे हमारा एक निकनेम होता है, हमको घर पे एक दूसरे नाम से पुकारते हैं, वैसे density का एक, एक होता है। तो density को आप डिनोट करते हो, क्या एक नोटेशन होता है। तो density का नोटेशन होता है रो, density का नोटेशन होता है रो। एक्चुअली ये ग्रीक लेटर है और आप ठीक से ऑब्जर्व करिए, आपको ऐसे ही ड्रॉ करना है।
ओके, और ये जो रो होता है आप ऐसे भी कह सकते हो उल्टा आपको नाव बनाना है, बस इधर आप पूरा एक्सटेंड मत कर देना। ये हो गया रो, जिसको ऐसे कहते हैं, एक्चुअली ये ग्रीक लेटर है जिसको आर एच ओ रो कहते हैं, ठीक है। आपने क्या एक काम करिए, मैं काफी बार स्टूडेंट्स को कहता हूं कि आपको अगर कोई भी चीज याद अगर रखनी है, आपने दोस्तों के नाम रख दीजिए। आप क्या करते हो, आपका कोई फ्रेंड होगा जो हमेशा कहीं भी किसी बात में जब आप डिस्कशन करते हो तो रोते रहता है, यानी उसका पेपर कितना भी अच्छा जाए पर पेपर के बाद आपको कहता है अरे यार मेरा तो पेपर अच्छा नहीं गया, पर जिस दिन रिजल्ट लगता है उस दिन उसी को अच्छे मार्क्स रहते हैं। कभी भी अगर पार्टी में जाए पैसों के लिए रोते रहता है, तो आप कहते हैं ना वो रोतलू है, तो उसका नाम आप density रख दीजिए आज के बाद। आज के बाद उसको क्या बोलिए, अरे ये density है, तो आपको वो डेफिनेशन कभी भूलेंगे ही नहीं आप। तो आप एक काम करिए, आपके फ्रेंड सर्कल में जो भी रोते रहता है उसका नाम रख दीजिए density, रो है ये, रोते रहता है हमेशा। समझ में आ गया बेटा? तो याद रखिए density का जो नोटेशन होता है वो क्या होता है, रो। आप एक काम करिए ये नोट कर लीजिए। और density का डेफिनेशन क्या है, तो पहले density का डेफिनेशन सुन लीजिए। आपको सिर्फ क्या करना है बेटा, ऊपर आपको मास लेना है। Density एक्चुअली रेशियो है, क्या है, रेशियो है। रेशियो है यानी एक वैल्यू ऊपर होगा एक वैल्यू नीचे होगा। तो density रेशियो है, किसका रेशियो है, तो दो वैल्यू का होगा डेफिनेटली, एक ऊपर और एक नीचे। तो ऊपर होता है मास और नीचे होता है वॉल्यूम। ऊपर क्या होता है, मास, और नीचे क्या होता है, वॉल्यूम। और स्मार्ट बनिए बेटा, अब आप आगे जाओगे तो आप इतनी चीजें रट नहीं सकते हो, तो आप डेफिनेशन बनाओ बेटा, आप सिर्फ फॉर्मूला याद रखो, density equals to M by V. और पेपर में अब आप डेफिनेशन बनाने के लिए स्मार्ट होने चाहिए। ये दुनिया स्मार्ट लोगों से चलती है बेटा, तो आपको स्मार्ट बनना ही है। आप डेफिनेशन कुछ ऐसा लिखिए पेपर में। अब density, density क्या है, तो density किसकी प्रॉपर्टी है, फ्लूइड की, तो एक ये वर्ड चिपका दो। मैं तो आपको इतना स्मार्ट टेक्निक बताऊंगा डेफिनेशन लिखने का, आप ये नौ डेफिनेशन कभी भी लिखो तो नौ के नौ डेफिनेशन में पहले ये वर्ड लिख दो आप, density is the property of the fluid, weight density is the property of the fluid. Specific कोई भी डेफिनेशन में पहले वर्ड लिख दिए, it is the property of the fluid. तो चलिए हम इसका डेफिनेशन लिख के देखते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ जाएगा। तो चलिए density क्या है, density is the property of fluid. किसकी प्रॉपर्टी है, फ्लूइड की, जिसका डेफिनेशन क्या है, तो उसके आगे हम ये भी वर्ड चिपका देंगे, which is defined as, है ना। तो इसके बाद अगर आप कोई भी डेफिनेशन अगर लिखते हैं, ये आप कोई भी डेफिनेशन लिखते हो तो सभी इसमें ये कॉमन वर्ड रखिए, weight density is, is the property of the fluid which is defined as, specific volume is the property of the fluid which is defined as. बेटा आपको मैं सीक्रेट फॉर्मूला बता रहा हूं अच्छे मार्क्स लेने का, बस आप ये लॉजिक याद रखिए, it is defined as the it is the property of the fluid which is defined as, ये रट लीजिए। अब आप ये डेफिनेशन बनाइए, अब density क्या है, किसकी प्रॉपर्टी फ्लूइड के विच डिफाइंड है? अभी क्या है बेटा, दो वैल्यूज है, एक ऊपर एक नीचे है, तो क्या लिख देंगे, it is the ratio, defined as the ratio of, किसका रेशियो है बेटा, ऊपर m है, m का मतलब क्या होता है, मास, तो it is the ratio of mass of fluid. और नीचे क्या है, v, v का मतलब क्या होता है, वॉल्यूम, तो it is the ratio of mass of the fluid to the volume of the fluid. ठीक है, मैं आपको और एक सीक्रेट मंत्र बता दूंगा बेटा पेपर में अच्छे मार्क्स लेने का, कि जब भी आप यही नहीं, density नहीं, अगर आप कोई भी डेफिनेशन लिखना चाहते हो पेपर में तो उसका पैटर्न क्या होना चाहिए, क्योंकि कैसा है यहाँ पे कितने स्टूडेंट्स होंगे जो मेरा अभी वीडियो देख रहे हैं, उनको दिक्कत ये होती है कि उनको आता सब कुछ है, पेपर में वो लिख भी देते हैं पर मार्क्स अच्छे नहीं मिल पाते। तो बेटा लॉजिक बस एक ही होता है, रिप्रेजेंटेशन। आप प्रोफेसर को एक सिस्टमैटिक मैनर में लिख के नहीं देते हो, इसीलिए वो आपको मार्क्स नहीं देता। हमेशा याद रखिए, आपका पढ़ना जितना जरूरी है उतना ही जरूरी ये भी है कि पेपर में आप चेकर को इंप्रेस कर पाओ। तो इंप्रेशन प्रोड्यूस करने का एक सीक्रेट मंत्र मैं आपको बताता हूं। जब भी आप डेफिनेशन लिखते हो, इसी सब्जेक्ट में नहीं, आप किसी भी सब्जेक्ट में लिखिए डेफिनेशन, तो आप ये तीन फॉर्मेट में लिखिए। पहले एक काम करते हैं, इसको मिनिमाइज कर लेते हैं और मैं आपको ये साइड में कर देता हूं, जिससे आपको पता होना चाहिए कि ये सब क्या है। चलिए ओके, तो जब भी आप कभी भी अगर कोई भी डेफिनेशन अगर लिखते हो तो सबसे पहले बेटा याद रखिए, पहले आप थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लिखिए क्या density क्या है। तो ऐसा आप हेडिंग लिखिए, आप सबसे पहले इसे हेडिंग लिखिए density, उसको डबल अंडरलाइन करिए। नीचे आप थोड़ा सा बेसिक लिखिए भाई it is the property of क्या है, फ्लूइड है। उसके बाद आप उसका लिखिए डेफिनेशन, क्या लिखिए उसका डेफिनेशन। ऐसे हेडिंग मत लिखिए, डायरेक्ट आपको डेफिनेशन यहां पे लिखना है। तो क्या है डेफिनेशन density का? Density प्रॉपर्टी है फ्लूइड की, जो कि रेशो है, किसका रेशो है, एक मास का और दूसरा किसका है, वॉल्यूम का। तो ये आप लिखिए यहां पे डेफिनेशन। अब डेफिनेशन लिखने के बाद नीचे हमेशा होना चाहिए फॉर्मूला, और फॉर्मूले को आपको करना है ब्रैकेट। तो अगर आप हेडिंग लिखते हो, यहां इंट्रोडक्शन लिखते हो, डेफिनेशन लिखते हो, नीचे आप उसका फॉर्मूला लिखते हो, और एक लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट। इवन आपको पेपर में ऐसे हेडिंग लिखना है यूनिट और अंडरलाइन करना है। और यूनिट अब इसका क्या होगा तो इस पे हम डिस्कशन करेंगे, पर आपको याद रखना है कोई भी fluid property हो या कोई भी सब्जेक्ट हो, आप कोई भी डेफिनेशन इसी फॉर्मेट में लिखिए। पहले थोड़ा सा बेसिक, अगर वो नहीं भी लिखना है तो भी चलेगा, डेफिनेशन, फॉर्मूला एंड यूनिट, ये तीन पार्ट में आप लिखिए। आपका कायनात की कोई भी ताकत आपके मार्क्स नहीं काट सकती बेटा, बस आपके तीन पार्ट याद रखिए।
चलिए अब देखते हैं density के यूनिट के बारे में। तो बेटा यूनिट, एक बात हमेशा याद रखिए, कभी रटिए मत, यूनिट आप बनाइए। जैसे कि फॉर एग्जांपल density का फॉर्मूला क्या है, तो density का फॉर्मूला होता है मास अपॉन वॉल्यूम। Density का फॉर्मूला क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम। तो मास का यूनिट क्या है, यहाँ बैठे हर एक बंदे को पता होगा बेटा, आप जितने भी वीडियो देख रहे हैं आप सभी को पता है। मास केजी में गिनते हैं, आप दुकानदार से जाके खरीदते हो, आप किलो में लेते हो, तो वो क्या होता है, उसका मास होता है। तो मास का यूनिट क्या होता है, केजी। अब बचा है वॉल्यूम, तो याद रखिए वॉल्यूम डिस्टेंस अगर हो तो डिस्टेंस का यूनिट होता है मीटर, एरिया का होता है मीटर स्क्वायर और वॉल्यूम का होता है मीटर क्यूब। कभी आप भूल गए तो Tousif Sir आपको एक स्टोरी बताते हैं, उससे याद रखिए। एक बाप है ना, उसके तीन बेटे, सबसे छोटा बेटा लेंथ, तो उसका हो गया मीटर, उससे बड़ा बेटा एरिया, उसका हो गया मीटर स्क्वायर, और उसका और एक बड़ा बेटा यानी सबसे बड़ा भाई, उसका नाम है वॉल्यूम, उसका हो गया मीटर क्यूब। तो आप कुछ ऐसा याद रखिए, डिस्टेंस लेंथ मीटर, एरिया उससे बड़ा भाई बड़ा मीटर स्क्वायर, वॉल्यूम सबसे बड़ा भाई क्यूब ट्रिपल, तो वो हो गया मीटर क्यूब। तो आप कभी लाइफ में भूलोगे नहीं, metre metre square metre cube, सबसे छोटा भाई डिस्टेंस, उससे बड़ा भाई एरिया, उससे बड़ा भाई वॉल्यूम, तो वॉल्यूम का यूनिट मीटर क्यूब। तो याद रखिए इसका यूनिट क्या बन गया बेटा, केजी पर मीटर क्यूब। तो density, density का डेफिनेशन आपको समझ में आ गया, उसका फॉर्मूला समझा, उसका यूनिट आपको याद रखना है, समझ में आ गया बेटा। अब बेटा मुझे एक बात बताइए, density में मैंने आपको, ये तो हमने डेफिनेशन पढ़ लिया, पेपर में तो आप लिख सकते हो, पर अब हम इसको प्रैक्टिकली फील करेंगे कि density का मतलब क्या होता है करके। Density क्या है, प्रैक्टिकली density का मतलब क्या होता है, वो कैसे फ्लूइड की प्रॉपर्टी है। जैसे आप कैसे, जैसे मैंने बताया था प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है, खासियत। आप उसको बोल सकते हो हाँ भाई इसके density से भाई ये लिक्विड है, ये वाटर है, ये, अ, ऑयल है, ये वाटर है, ये आप कह सकते हो। तो हम कैसे density से कह सकते हैं कि भाई ये कौन सा लिक्विड है। ओके बेटा, तो चलिए सबसे पहले आपको एक बात याद रखनी है, एक स्टैंडर्ड वैल्यू होती, स्टैंडर्ड वैल्यू। अब density डेफिनेटली जब कोई वैल्यू है, कोई ना कोई वैल्यू है, जैसे हाइट की एक वैल्यू होती है, वेट की एक वैल्यू होती है, density की भी कोई एक वैल्यू होंगी, तो स्टैंडर्ड वैल्यू होती है वाटर की। किसकी वैल्यू होती है? वाटर की, जो यहाँ पे बैठे आप सभी को रटनी है, आपको ये वैल्यू रटनी ही है बेटा। आप याद रखिए density वाटर का, ये लिख दिया density का नोटेशन, density वाटर का 1000 होता है। वाटर का density कितना होता है? 1000 होता है। ये बात आप सभी को रटनी है कि आपको पता होना चाहिए कि density भाई क्या है, तो density वाटर का 1000 होता है। बाकी आपको किसी लिक्विड की याद रखने की जरूरत नहीं, वाटर की याद रखने की जरूरत है, वो भी इसीलिए बेटा क्योंकि वाटर एक स्टैंडर्ड लिक्विड होता है। क्या होता है? एक स्टैंडर्ड। अब ये स्टैंडर्ड वर्ड मैंने क्यों यूज किया, सीधी बात है, आपके घर वाले आपको बाजू वाले का एग्जाम्पल नहीं देते क्या?
कि भाई वो इतने देर पढ़ता है, वो उतने देर, तो आपके घर वालों के लिए वो स्टैंडर्ड है क्योंकि कंपैरिजन के लिए कोई चाहिए। वैसे फ्लूइड तो बहुत सारे हैं, वाटर है, ऑयल है, ग्रीस है, इतने हैं, तो इन सभी में कोई तो चाहिए कंपैरिजन के लिए। तो कंपैरिजन के लिए भाई वाटर सबसे अच्छा, वाटर स्टैंडर्ड है, तो इसीलिए इसको हमने कह दिया स्टैंडर्ड लिक्विड। क्योंकि लिक्विड जब हमारे मुंह से निकलता है, फ्लूइड जब निकलता है, तो हमारे दिमाग में एक ही चीज चलती है, वाटर। एक्चुअली ये सिर्फ आप नॉलेज ऐसी याद रखिए, बहुत डेप्थ में एक कॉन्सेप्ट है कि इसको स्टैंडर्ड लिक्विड ही क्या बोलते हैं, पर आपको वो जानने की कोई जरूरत नहीं, ज्यादा भी अगर आप ज्ञान लोगे तो दिक्कत हो जाएगी, तो कोई दिक्कत नहीं, आप बस इतना याद रखिए कि स्टैंडर्ड लिक्विड वाटर होता है। वाटर का density कितना है, 1000। अब हम देखते हैं कि प्रैक्टिकली density क्या है। ओके, तो आप एक काम करिए, इस video को यहाँ पे पॉज करके एकदम सिस्टमैटिक मैनर से ये सारी बातें याद रखिए। ओके, तो अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा, अब हम प्रैक्टिकली देखते हैं density क्या है। तो density का बेसिक फॉर्मूला क्या है बेटा? अभी हमने थोड़ी देर पहले density का फॉर्मूला देखा। Density का फॉर्मूला क्या है कि मास कहाँ है ऊपर और वॉल्यूम कहाँ है नीचे। अब मैं आपको एक छोटी सी बात पूछता हूं, अगर आप कोई भी रेशो लेते हो, कोई भी रेशो लेते हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल दस बाय दो, तो इसका वैल्यू कितना आ गया बेटा, पांच आ गया। अगर आप एक काम करो, नीचे का वैल्यू वही रखो, ये बहुत मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, बहुत से प्रोफेसर आपको पढ़ाते हैं inversely proportional, directly proportional. Video देखने वाले मैक्सिमम लोगों को पता होगा, पर बेटा मेरा फोकस उस स्टूडेंट पे ज्यादा होगा जिसको शायद ये नहीं पता है कि डायरेक्टली इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या होता है करके। तो ये एग्जाम्पल से आप काफी अच्छे से समझ लीजिए। मैं कोई एक रेशो ले रहा हूँ, एक बार वैल्यू मैंने ली दस, एक बार लिए दो, वैल्यू कितनी आ गई, पांच आ गई। अब मैं एक काम करूंगा बेटा, नीचे वाला वैल्यू वही रखूंगा मैं, यानी जो डिनोमिनेटर वाला है मैं वैल्यू वही रखूंगा, और ऊपर वाला जो वैल्यू है जिसको न्यूमरेटर कहते हैं उसको मैं बढ़ाता हूं, तो इसको बढ़ा देता हूं, ये मैं बीस कर देता हूं। अब मुझे एक बात बताइए, अब मेरा आंसर कितना आएगा, दस। ये कोई भी एक रेशो है, अभी समझिए आप, density है, वैल्यू कितना आ गया दस, पहले कितना आया था पांच। आप एक काम करिए, फिर से एक काम करिए, ऊपर वाला वैल्यू बढ़ा दीजिए, नीचे वाला वही रखिए, तो अब इसका वैल्यू आंसर कितना आ रहा है, फिफ्टीन आ रहा है। आ रहा है क्या नहीं आ रहा है? आ रहा है। यानी इसका मतलब density जो होता है वो जैसे जैसे ऊपर का वैल्यू बढ़ते जा रहा है और नीचे का वैल्यू सेम रह रहा है, तो ऊपर का वैल्यू बढ़ रहा है तो density देखिए, पहले दस था तो पांच था, बीस था तो दस था, तीस था तो पंद्रह था, यानी जैसे जैसे ऊपर का वैल्यू बढ़ रहा है यानी न्यूमरेटर बढ़ रहा है तो आने वाला आंसर भी बढ़ रहा है। तो अगर ये बढ़ रहा है वो भी बढ़ रहा है, तो इसको कहते हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। क्या कहते हैं? Directly proportional. जिसको भी अब इसके बाद कंफ्यूजन है तो ये एग्जांपल हमेशा याद रखिए, हमेशा याद रखिए न्यूमरेटर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है।
वरची व्हॅल्यू जर वाढली बेटा तर डेफिनेटली जे व्हॅल्यू असते, ज्याचा फॉर्म्युला असते ते सुद्धा वाढते, म्हणजे वरची व्हॅल्यू डायरेक्टली प्रपोर्शनल असते. आणि उलट करा तुम्ही, आता वरची व्हॅल्यू तीस ठेवा म्हणजे वीसच ठेवा आणि खालची व्हॅल्यू वाढवा. पहिले टू घ्या, मग फोर घ्या, मग टेन घ्या, मग बघा व्हॅल्यू काय येते. टू ना डिवाइड करसाल तर दहा उत्तर येईन, चार ना डिवाइड करसाल तर पाच उत्तर येईन, दहा ना डिवाइड केलं तर किती उत्तर येईन, दोन. म्हणजे खालची व्हॅल्यू जसं जसं वाढताय तसं तसं येणारं उत्तर कमी होत आहे, तर याला म्हणतो आपण इन्व्हर्सली प्रोपोर्शनल. काय म्हणतो? इन्व्हर्सली प्रोपोर्शनल. म्हणजे वरची व्हॅल्यू डायरेक्टली प्रोपोर्शनल असते, खालची व्हॅल्यू काय असते, इन्व्हर्सली प्रोपोर्शनल असते. हे वाढलं तर हा वाढतो आणि हा वाढला तर हा कमी होतो. नक्की बेटा. तो अब देखेंगे इसका प्रैक्टिकली मतलब क्या है. ओके, समझ में आ गया बेटा? डायरेक्टली इन्वर्सली प्रोपोर्शनल. आप कभी कंफ्यूजन मत रखिए कि डायरेक्टली इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्या होता है. और ये एग्जांपल जो मैंने लिखा था आप कहीं पे नोट करके रख लीजिए, आपको कभी किसी सब्जेक्ट में कंफ्यूजन नहीं होगा कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या होता है और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्या होता है. तो density का रेशियो क्या है, किसका रेशियो है, मास अपॉन वॉल्यूम का. तो बेटा मास अगर बढ़ा तो density क्या होगा बेटा, बढ़ेगा. मास बढ़ेगा तो density भी बढ़ेगा. अब एक और एग्जांपल ले लेते हैं. आपने तराजू कांटे देखे हैं, आ-, आपने, आप अभी सब्जी मार्केट में जाते हो, आप तराजू कांटा देखते हो, तराजू कांटे में इधर एक वेट होता है, इधर एक वेट होता है. अब एक कॉमन सेंस की बात पूछता हूँ, जिधर वेट ज्यादा होगा तो उधर नीचे आता है, आता है ना. अगर उधर वजन ज्यादा होगा तो उधर नीचे आएगा, इधर वजन ज्यादा होगा तो इधर नीचे आएगा. यानी एक बात आपको पता है, अ-, अगर मास बढ़ेगा, अगर मास बढ़ेगा तो density भी बढ़ेगा. यानी जितना ज्यादा मास उतना ज्यादा density, म्हणजे जेवढं जास्त वजन तेवढं जास्त काय density. हो क्या नहीं बेटा, पक्का ना? यानी जितना वजन जास्त असन तेवढी density काय असन, जास्त असन. तो एक एग्जाम्पल कीजिए आप अभी प्रैक्टिकली घर पे. आप ये ले लीजिए वाटर, और आप एक काम करिए, इसका तो आपको पता है कि density कितना है, वन थाउजेंड है, है ना. आप एक काम करिए, इसमें आपने क्या एक स्टील बॉल लेके आइए, कोई भी एक स्टील का बॉल लेके आइए, कोई भी, और आप वो स्टील का बॉल किंवा लोखंडाची कोणतीही वस्तू तुमच्या घरी असेल आता तुम्ही घ्या आणि त्या पाणीमध्ये टाका. बघा बरं ते पाणी, ते जे वस्तू आहे ते कुठं जाते, ते तरंगते का खाली जाते? प्रत्येकाला माहिती आहे ते खाली जाते आणि पाणी वरती राहते. मग बेटा तुम्ही एक गोष्ट सांगू शकता ना, म्हणजे तुमचं आता बघा नॉलेज जेवढं आता ती खाली येत आहे. मला सांगा कोणतीही वस्तू खाली जाणारी त्याचं वजन काय असतो, जास्त असतो. ते तराजू काट्याचं एक्झाम्पल सांगा, जिकडं वेट जास्त असेल तिथं बॉडी कुठे येते खाली. म्हणजे जर एखादी वस्तू खाली येत असेल म्हणजे त्याचं काय जास्त आहे, त्याचं वजन जास्त आहे. त्याचं वजन जास्त आहे म्हणजे काय जास्त आहे? मास जास्त आहे. आणि जर मास जास्त आहे तर त्याची density पण जास्त आहे. तर density काय आहे? जास्त आहे. म्हणजे एवढं तुम्ही सांगू शकता ना आता याच्यानंतर कि अगर कोई बॉडी अगर पानी के नीचे डूब गई, डूबने का मतलब यह है कि उसका मास ज्यादा है, उसका density ज्यादा है, यानी उसका density वाटर से ज्यादा है. और अगर पानी के ऊपर अगर कोई चीज अगर फ्लोट कर रही है, क्या कर रही है? फ्लोट कर रही है, डूब नहीं रही है, तो डूब नहीं रही है यानी उसका मास कम है. और अगर वो डूब नहीं रही है बेटा तो उसका मास कम है, मास कम है तो उसकी density कम है, और नीचे वाले लिक्विड की density क्या है? ज्यादा है. यानी लॉजिक बस इतना है, जो नीचे उसका density ज्यादा, जो ऊपर उसका density कम. तो इसीलिए बेटा अब आप एक काम करिए ना, अब आप एक चीज तो बता ही सकते हो कि वो जो आप जो भी अभी मटेरियल डाल रहे हो आयरन का या स्टील का, उसका density वाटर से क्या है? ज्यादा है, इसीलिए वो नीचे आ रहा है, वाटर ऊपर रह रहा है. पक्का? यानी इसका मतलब जो स्टील है उसका density वाटर से ज्यादा है, यानी डेफिनेटली हजार से क्या होगा? ज्यादा ही होगा. हजार से क्या होगा? ज्यादा. म्हणजे प्रॅक्टिकल एवढंच आहे बेटा, जेवढी density जास्त ते बॉडी खाली येते, म्हणजे तो लिक्विड खाली जाते, आणि जेवढी density कमी ते लिक्विड वरती राहते. कारण की density कशावर डिपेंड करते? मासवर डिपेंड करते. आहे ना बेटा, सोपं आहे ना. म्हणजे याच्यानंतर तुम्ही कोणताही लिक्विड जर बघितला, जसं तुम्ही सांगता माझा मित्र यार त्याची हाईट जास्त आहे, त्याचा वेट जास्त आहे, तसं तुम्ही डेन्सिटीवरून सांगू शकता. एखादं लिक्विड जर खाली येत आहे, दोन लिक्विड टाका तुम्ही, त्या दोघां लिक्विडमध्ये जो लिक्विड खाली असन, खाली आहे म्हणजे मास जास्त आहे तर density जास्त आहे, आणि जे वरती तरंगत असेल त्याची density काय आहे? कमी आहे. यानं बेटा खूप नॉलेज वाढते. जसं का मी एक सांगितलं होतं, माझ्यासोबत एक स्टोरी घडली होती. स्टोरी ही होती, आम्ही काय झालं, आमच्या घराच्या बाजूला माझी एक सवय आहे, मी नाही का कुठं पण नाही का प्रॅक्टिकली अप्लाय करतो, आणि एफ एम माझा सगळ्यात आवडता सब्जेक्ट आहे. तर आमच्या घराच्या बाजूला एक विहीर होती, तिथं कचरा, अं, खूप जमा झाला होता विहिरीत. आता मला सांगा, तुम्ही जेव्हा कचरा विहिरीत तरंगताय तर त्यात तुम्ही काय सांगू शकता? कचरा तरंगताय. पण जे इंजिनियर आहे, जे स्मार्ट आहे, जे अप्लाय करताय, त्यांनी काय म्हटलं पाहिजे का सर कचरा तरंगत नाही आहे, कचरा तरंगत आहे म्हणजे त्याची density कमी आहे आणि पाणी त्याच्या खाली आहे म्हणजे त्याची density जास्त आहे. तर तिथं सगळेजण बघत होते आणि मी तिथं गेलो आणि मी तिथं काय म्हटलं, म्हटलं लोअर density जे पार्टिकल्स आहे that are floating on the higher density particles. मग सगळेजण माझ्याकडे बघायला लागले आणि त्यांनी म्हटलं हे कोण पागल आहे म्हणे, काही बडबड करताय म्हणे, लोअर density हायर density. पण बेटा खरं तर मी बरोबर सांगितलं होतं, कारण की जर कचरा असते विहिरीत जर ते तरंगताय म्हणजे डेफिनेटली त्याची density काय आहे? कमी आहे, आणि पाणी जे आहे त्याची density काय आहे? जास्त आहे. म्हणजे जर तुम्ही एक काम करा, विहीरमध्ये दगड टाका, दगड वरती फ्लोट करते का आतमध्ये जाते? आतमध्ये जाते म्हणजे त्याची density हजारपेक्षा जास्त आहे. तुम्ही एखादं लीव टाका म्हणजे पत्ता, अगर कोई भी पेड़ अगर टूटता है उसका पत्ता अगर जाता है तो विहिरीच्या वरती राहते म्हणजे त्याची density कमी आहे. कळलं का नाही बेटा? तो यही तो खास बात है density की. अब आप देखिए, यही आपको समझने के लिए और प्रैक्टिकली मैंने एक काम किया है.
अब ये एक लाइव एग्जांपल देखिए, अब आपको ये density बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा बेटा। ये देखिए यहां पे मैंने क्या किया है, एक फ्लास्क लिया है, उसमें नीचे है वाटर, ये है वाटर जिसका density कितना है 1000। नॉलेज बहुत अच्छा मिल रहा है बेटा, ध्यान दीजिए। और ये है ऊपर पेट्रोल, मैंने ऊपर पेट्रोल डाल दिया, तो ये आपको पता है, इवन होता भी है। पानी के दिन अभी शुरू होंगे बेटा, पानी के दिनों में क्या होता है, जब आप रास्ते पे देखते हो तो पेट्रोल आपको ऊपर दिखता है, गाड़ी से निकल जाता है पेट्रोल ऊपर दिखता है और पानी का दिखता है नीचे। कभी किसी को उल्टा दिखा क्या, पेट्रोल नीचे गया पानी ऊपर आ गया? ऐसा नहीं होता है, पेट्रोल हमेशा ऊपर रहता है। अब पेट्रोल ऊपर है, ऊपर है, इसका मतलब उसका density कम है और वाटर नीचे है यानी उसका density ज्यादा है। तो आप एक काम करके देखिए, आप इवन घर पे भी एक काम करिए, आपके पिताजी का गाड़ी का थोड़ा सा पेट्रोल निकाल लीजिए या अपने गाड़ी का थोड़ा सा पेट्रोल निकाल लीजिए और ये एक्सपेरिमेंट करके देखिए। पानी के ऊपर आप पेट्रोल को डालिए, पेट्रोल ऊपर ही रहेगा 100%। अगर पेट्रोल नीचे चला गया तो मैं सिखाना छोड़ दूंगा, पेट्रोल ऊपर ही रहेगा। क्यों? क्योंकि उसका density कम है, और वाटर नीचे रहेगा क्योंकि उसका density ज्यादा है, है ना। तो मैंने आपको स्टार्ट में कहा था, आप दोस्तों कैसे कहते हो इसका हाइट वेट ज्यादा है, वैसे आप density से भी कह सकते हो कि भाई इसका density ज्यादा है उसका density कम है। कॉन्सेप्ट बस इतना ही होता है, जिसका density कम होता है वो ऊपर रहता है। तो ये पेट्रोल है, तो देखिए इवन नहीं क्या, अगर आप नॉलेज लेते हो तो इसका फायदा क्या होता है। हम एक्चुअली कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन देते हैं, मैंने गेट, अ, 7 से 8 बार क्वालिफाई किया। गेट एक engineering के बाद एग्जाम होता है, बहुत से लोगों को उसके बारे में पता भी होगा, बहुत टफ एग्जाम होता है। मैंने 8 बार क्वालिफाई किए, तो वहां पे बेटा कुछ नहीं, सिर्फ आपको नॉलेज होना चाहिए। हमको एक क्वेश्चन पूछा गया था, देखिए आप आंसर कैसे दे सकते। अब पेट्रोल ऊपर है, वाटर कहाँ है नीचे, तो डेफिनेटली ऐसा ही होता है, यानी इसका मतलब पेट्रोल जो है उसकी density क्या होगी, कम होंगी, क्योंकि जो ऊपर होता है उसका वेट कम होता है, उसका मास कम होता है, उसका density भी कम होता है, और जो नीचे होता है उसका density क्या होता है, इसका density ज्यादा होता है और इसका density क्या होता है, कम होता है। यानी एक कंफर्म है बेटा कि पेट्रोल का जो density होगा वो कम होगा, किससे कम होगा, वाटर से, यानी किससे कम होगा, 1000 से कम होगा। तो हमको कुछ ऐसा क्वेश्चन उन्होंने पूछा था एग्जाम में, what is the density of petrol, okay, वहां 4 ऑप्शन दिए थे, ऐसा कुछ दिया था 1000। और बेटा ये एक्सपेरिमेंट आपको फ्लास्क का तो नहीं समझेगा, इसलिए मैंने लाइव एक रोड का फोटो यहाँ पे दिखा दिया आपको कि ये आपने काफी बचपन से देखा है। आपको ऐसा पेट्रोल फैला हुआ दिखता है रास्ते पे, फैला हुआ इसलिए दिखता है क्योंकि वो ऊपर है, अगर वो नीचे जरा दिखता नहीं, ऊपर है क्योंकि उसका density कम है, और वाटर है तो उसका density क्या है, ज्यादा। इसके बाद अगर आप आपके पिताजी से अगर साथ ट्रैवल करो तो आप आपके पिताजी को बताइए कि पापा ये जो पेट्रोल ऊपर है उसका density कम है, जो नीचे वाटर है उसका density क्या है, ज्यादा है, इसलिए पेट्रोल ऊपर रहता है। ठीक बेटा, तो चलिए density, ऐसा कुछ क्वेश्चन था, what is the density of petrol, पहला ऑप्शन दिया था 1000, दूसरा कुछ तो भी दिया था 960, तीसरा दिया था 1200 और चौथा दिया था 1100 केजी पर मीटर क्यूब। चलिए देखिए कितने लोग स्मार्ट बन गए, कितने लोग नॉलेज है। ये आपको नहीं आएगा, पर एक नॉलेज के तौर पे आपको पता होना चाहिए density क्या है। अब वैल्यू तो कोई रटेगा नहीं, काफी लोग ये भी सोचेंगे सर गेट इतना एग्जाम है तो हम क्या वैल्यू रटेंगे? नहीं, वैल्यू रटना नहीं है आपको, सिर्फ दिमाग लगाना है। दिमाग आपको क्या लगाना है? पेट्रोल वरती तरंगते, त्याची density कमी आहे कोणापेक्षा? वॉटरपेक्षा। वॉटरची density 1000 आहे तर त्याची त्याच्यापेक्षा कमी असेल। तर या चार ऑप्शनमध्ये बघा, हे 1000 आहे, हे 1200 आहे, हजारपेक्षा जास्त आहे, 1100 आहे, फक्त एकच वैल्यू हजारपेक्षा कमी है। तो this is the answer, क्योंकि पेट्रोल हमेशा वाटर के ऊपर रहता है। समझ में आ गया बेटा? तो याद रखिए this option is correct. इससे आप ये चीज सीख लीजिए बेटा कि density का प्रैक्टिकल मतलब बस इतना ही है कि कोई भी दो लिक्विड अगर आप डालते हो, जो बॉडी ऊपर रहता है उसका density कम है, जो बॉडी नीचे जाता है उसका density ज्यादा है। ओके, पर कुछ ऐसे भी एप्लीकेशन है, यहाँ पे कंक्लूड मत करिए, कुछ ऐसे भी एप्लीकेशन है जैसे कि आप बोट को देखते हो तो बोट तो स्टील का बना होता है पर फिर भी वो ऊपर फ्लोट करता है, तो उसका density कोई, अ, वाटर से कम है ऐसा नहीं है, उसका density steel का तो डेफिनेटली ज्यादा है, पर कुछ और भी फोर्सेस होता है। ओके, सॉलिड लिक्विड की बात हो गई, पर अगर दो लिक्विड अगर है तो हमेशा याद रखिए जो नीचे है उसका density ज्यादा होता है और जो ऊपर है उसका density क्या होता है, कम होता है। समझ में आ गया बेटा? तो चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट डेफिनेशन की ओर। चलिए तो बेटा पहले एक बात कुछ याद रखिए, density के और कुछ अलग नाम भी है। अगर आप अलग-अलग किताबें पढ़ते हो तो density के और कुछ नाम भी है, जैसे कि एक तो इसको density कहते हैं या फिर इसको कहते हैं मास डेंसिटी, ओके, या फिर इसको कहते हैं स्पेसिफिक मास। आप इतना नहीं भी याद रखोगे तो भी चलेगा, आप बस ये याद रखिए density या फिर मास डेंसिटी। समझ में आ गया बेटा? अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट डेफिनेशन की ओर, जिसका नाम है वेट डेंसिटी। क्या नाम है इसका? Weight density. कुछ किताबों में बेटा इसको आप स्मॉल डब्ल्यू से डिनोट करते हो और कुछ किताबों में बेटा आप इसको ग्यामा से डिनोट करते हो। आप जो नोटेशन इजी जाए, मैं आपको ये की सजेशन दूंगा, आप ये स्मॉल डब्ल्यू से डिनोट कर दो, आपको वेट डेंसिटी समझ में आ जाए। अब देखिए बेटा, रटिए मत, ये देखिए ये था मास डेंसिटी, तो यहां मास ऊपर था और वॉल्यूम कहां था? नीचे। नाम था मास, इसलिए मास ऊपर वॉल्यूम नीचे। उसी लॉजिक से आप यहां सोचिए, अब ये कौन सा है, मास के जगह बस एक ही वर्ड चेंज हो गया, कौन सा चेंज हो गया, वेट। तो बस आपको चेंज इतना ही करना है, वो मास density था तो मास ऊपर और वॉल्यूम नीचे, ये वेट density है तो वेट ऊपर और वॉल्यूम नीचे। बस आप पेपर में ठीक से लिखिएगा कि ये वाला W वेट है तो ये बड़ा दिखना चाहिए, ये वाला वेट, वेट density है तो ये स्मॉल दिखना चाहिए। समझ में आ गया बेटा? और जैसे मैंने आपको बताया था डेफिनेशन सिर्फ आप फॉर्मूला याद रखिए, डेफिनेशन आपको बनाते आने चाहिए। तो चलिए हम बड़े स्मार्ट तरीके से डेफिनेशन बना लेते हैं। क्या होगा इसका डेफिनेशन, क्या है ये? सबसे पहले वो बेसिक वर्ड याद रखिए जो मैंने आपको बताया था, weight density is the property of the fluid, is the property of the fluid which is defined as the ratio of, इतना तो आपको लिखना है, मैंने आपको पहले ही बता दिया, ये दो वैल्यूज आ गई ऊपर नीचे तो रेशियो, तो इतना हर डेफिनेशन में आप लिखते रखिए, बस प्रॉपर्टी का नाम लिखिए। Weight density is defined is the property of the fluid which is defined as the ratio of, चलो बताइए रेशियो किसका है, ऊपर क्या है, weight, it is defined as the ratio of weight of fluid, और नीचे क्या है बेटा, वॉल्यूम, तो it is defined as the ratio of weight of the fluid to volume of the fluid. तो चलिए आप फटाफट इस वीडियो को पॉज करके ये डेफिनेशन आप नोट कर लीजिए। चलिए तो देखिए बेटा ये हो गया डेफिनेशन, ये हो गया फॉर्मूला। अब हम देख लेंगे यूनिट, क्या देख लेंगे बेटा, यूनिट। तो मुझे एक बात बताइए, यूनिट क्या होगा, वेट density किसका रेशियो है, ऊपर है वेट, नीचे क्या है, वॉल्यूम। तो एक बात याद रखिए, जैसे मास का यूनिट केजी होता है, वेट एक फोर्स होता है, तो इसका यूनिट न्यूटन होता है। क्या होता है, न्यूटन। वेटचं युनिट असते बेटा न्यूटन, व्हॉल्यूमचं युनिट सांगितलं होतं सगळ्यात मोठा भाऊ, डिस्टन्स छोटा, एरिया त्याच्यापेक्षा मोठा, वॉल्यूम त्याच्यापेक्षा मोठा, metre, metre square, metre cube. तो इसका यूनिट क्या होगा, मीटर क्यूब। समझा? तो इसका यूनिट हो गया बेटा न्यूटन पर मीटर क्यूब। तो आपको ये लिखना है unit is newton per metre cube. और एक छोटा सा आपको फॉर्मूला थोड़ा सा बनाना है, weight density Weight density किसका रेशियो है बेटा? वेट अपॉन वॉल्यूम। इतनी उम्मीद करता हूं कि आपको वेट का फॉर्मूला पता हो, और अगर नहीं पता हो तो अभी बता रहा हूं, लाइफ में कभी मत भूलिए। Weight equals to M G, weight equals to M G, जहां एम क्या होता है, एम मास होता है, और जी होता है acceleration due to gravity. G क्या होता है? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, आप सभी को पता होगा 9.81 होता है। कितना होता है? 9.81। अब बस इसमें आप ऑब्जर्व करिए, थोड़ा सा हम पीछे जाते हैं, ये देखिए density मास अपॉन वॉल्यूम है, तो देखिए ये जो मास अपॉन वॉल्यूम है ये क्या है? density है, और सामने है जी, तो भाई वेट density क्या बन गया? रो जी। वेट density क्या बन गया? रो जी। तो बस आप इतना याद रखिए, मैंने आपको कहा था density आपका रोता हुआ दोस्त है, है ना, तो वेट density उसी रोते हुए दोस्त को एक जी लगा दीजिए, बस रोता जी, है ना, क्या लगा दीजिए? रोता जी। तो ये क्या हो जाएगा आपका वेट density। ये भी वैसा ही है बेटा जैसा हमने एग्जैक्टली यहां देखा था, ये जो हमने एग्जांपल देखा था कि भाई जिसका density ज्यादा होता है नीचे होता है, जिसका density कम होता है वो ऊपर होता है फ्लूइड, है ना। आप चाहिए तो एक काम करिए, आप फील करिए एफएम को, आप घर पे एक काम करिए, कोई भी दो लिक्विड डालिए, जो लिक्विड ऊपर है उसका density कम है, जो लिक्विड नीचे है उसका density ज्यादा है, आपको प्रैक्टिकली समझ में आ जाएगा। तो चलिए इसका वैल्यू हम निकाल लेते हैं वाटर के लिए, स्टैंडर्ड वैल्यू वाटर के लिए। चलिए इसको भी मैं थोड़ा सा साइड में कर देता हूं। चलिए यूनिट थोड़ा सा देखिए वैल्यू, चलिए वेट density फॉर्मूला क्या है बेटा? रोजी। वाटर की अगर हम बात करें तो हमने अभी देखा है वाटर का density कितना होता है? 1000। जी का वैल्यू आप सभी को पता है कितना होता है? 9.81। तो 9.81 को 1000 से अभी आप कैल्सी में मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये वैल्यू आएगा 9810 न्यूटन पर मीटर क्यूब। तो ये होता है वाटर का वेट density, जो कि आपको पता होना चाहिए। पर मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, आप में से कोई भी ये वैल्यू रटेगा नहीं, आप सिर्फ density वाटर की याद रखिए, density याद रखिए 1000, वेट density आप ऐसे याद रखिए कि उसको हम जी से मल्टीप्लाई कर लेंगे। किससे मल्टीप्लाई कर लेंगे? जी से। वेट density को किससे? जी से, आपको आंसर मिल जाएगा 9810। समझ में आ गया बेटा? तो यहाँ पे हमारे ये दो डेफिनेशन आपको समझ में आ गए होंगे। बस एक शॉर्ट में देख लेते हैं कि भाई यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, इसको भी साइड में कर देता हूँ।
ओके, तो बस हमको इतना याद रखना है कि एक हमने पढ़ा density मास अपॉन वॉल्यूम और एक हमने पढ़ा वेट density जो कि है वेट अपॉन वॉल्यूम। समझ में आ गया बेटा? तो ये डेफ-, दो डेफिनेशन आपको ठीक से रटनी है और ये दो डेफिनेशन आपको याद रखनी है। तो इसी नोट पे मैं ये lecture आपका यहाँ पे कंक्लूड करता हूँ।